तो चलो इस वाले प्रॉब्लम को देखो बच्चों, इसमें क्या है कि ये कहते हैं कि देखो एक बेसिकली यहाँ पे फोर पार्टिकल्स हैं। पार्टिकल्स मतलब छोटे छोटे पॉइंट मास है, एक एम का है, एक टू एम का है, एक थ्री एम का है, एक फोर एम का है। Are placed the four corner of a square of edge A. मतलब एज क्या होता है? साइड, साइड मतलब ये जो साइड है वो ए है और ये भी साइड ए है, स्क्वायर है, और ये भी साइड ए है और ये भी साइड ए है, और ये जो मास है वो एम का है और ये मास टू एम का ले लेता हूँ और ये मास फोर एम का ले लेता हूँ। ना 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 नहीं बच्चे नहीं, ठीक है। तो ये मास थ्री एम का ले लेता हूँ और ये जो बड़ा वाला मास है काला वो फोर एम का ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये फोर मास है। Find the force on a particle of mass M. ये वाला जो मास एम है small M at the centre, ये जो है स्मॉल एम, इस पे कितना फोर्स लगेगा। अब देखो इस क्वेश्चन को वही कर सकता है जिसको ये बात पता हो, बहुत बेसिक है, हम सबको पता है कि मास आपस में अट्रैक्ट करते हैं by Newton's law of gravitation. तो इस जो ये जो स्मॉल एम है इसको two M, M, four M और थ्री एम ये सारे आपस में अट्रैक्ट करेंगे। तो चलो मान लेते हैं इस, इस स्मॉल एम को, ये जो टू एम वाला है वो इधर फोर्स लगाता है, उसका नाम दे देता हूँ मैं एफ टू, और इसी स्मॉल एम को ये जो फोर्स लगा रहा है इधर की डायरेक्शन में उसका नाम मैं दे देता हूँ एफ वन। तो ये जो दो फोर्स है एफ वन और एफ टू, अब इनका दोनों का रिजल्टेंट अब मान लेता हूँ मैं, देख लेता हूँ किधर आता है। इन दोनों का रिजल्टेंट एफ नेट जो होगा वो मैं मान लेता हूँ F one minus F two, ठीक है ना, कोई दिक्कत वाली परेशानी वाली बात नहीं है। तो ये जो इन दोनों का रिजल्टेंट है उसको मैं मान लिया इधर को डायरेक्शन में, और क्योंकि ये मास ज़्यादा था डिस्टेंस सेम है तो उसको मान लिया मैं एफ एक्स। तो ये जो एफ एक्स है उस एफ एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी एफ वन। एफ वन किनके किनके बीच का अट्रैक्शन था, एम और फोर एम, तो जी फोर एम और एम डिवाइडेड बाई डायगोनल, ये वाली लेंथ कितनी होती है स्क्वायर के, स्क्वायर के केस में। तो अगर स्क्वायर है तो ये जो लेंथ है, ये लेंथ, ये सेंटर है स्क्वायर का, तो ये ले, ये पूरी लेंथ कितनी होती, पूरी डायगोनल, ये वाली जो डायगोनल है वो ए रूट टू होती है। तो आई होप कि ये, ये सबको पता होगा यार, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम ये ए है, ये ए है, तो ये 90 डिग्री है, तो जो डायगोनल हो जाएगी ये वाली, तो ये A square plus A square under root, ठीक है। तो A square is equal to A root two. तो ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी, दिस लेंथ, दिस लेंथ, ये वाली लेंथ आ जाएगी आधी, ए हाँ ए रूट टू की आधी आ जाएगी। तो ए रूट टू की आधी कितनी होती है, वैसे तो इसको याद रखो भाई, ए रूट टू, तो ए रूट टू जो है ये वाली लेंथ आ जाएगी, this length is, this length is a root two. तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा कि ये लेंथ। अब यहाँ से तुम देखोगे जो फोर्स है वो बड़े आराम से निकाल सकते हो। इस लेंथ की जो वैल्यू है वो मैं यहाँ से तुम निकालो। तो एफ एक्स, इसको मैं एफ एक्स दे देता हूँ। तो F one is equal to A root two, तो इसकी जो वैल्यू है वो निकालने के लिए दोनों एफ वन किसके किसके बीच का अट्रैक्शन था, देखो फोर एम और एम, तो four M is equal to G four M M और इनके बीच का सेपरेशन इसका स्क्वायर, मतलब ए रूट टू का whole square minus F two. तो एफ टू किसके किसके बीच का फोर्स है, टू एम और एम, तो जी और टू एम और small M over A root two का स्क्वायर, तो ए रूट टू का स्क्वायर। इसका मतलब जब इसको सॉल्व करोगे तो नेट फोर्स जो एफ एक्स की वैल्यू आ जाएगी वो देखो कितना आ जाएगा। तो ये जब इसको सॉल्व करोगे तो बेसिकली तो देखो ये जब सॉल्व करोगे तो ये फोर, आ, ये फोर आ जाएगा इधर, और, आ, बेसिकली ये जी, जी एम का स्क्वायर अपान ए का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, ए का स्क्वायर ये वाला आ जाएगा, और माइनस ये, ये टू बच जाएगा ना, तो टू ये टू और ये, तो ये आ जाएगा बेसिकली टू जी एम और एम ओवर ए, ठीक है। तो वन बाई रूट टू यहाँ से मैं कॉमन ले लिया, तो फाइनली तुम देखोगे तो फाइनली ये बनेगा two G M square upon A का स्क्वायर, ये टू से ऊपर नीचे इधर मल्टीप्लाई कर दिए हो तो ए स्क्वायर है, तो ये टू जी एम मतलब ए आ जाएगा, यहाँ से टू एक आ, मिस हो गया, यहाँ से और एक टू आ जाएगा तो ए आ जाएगा एट, तो फाइनली ये जो टू है एट आ जाएगा, that is four G M square over A का square. This is basically the force between the two, तो इन दोनों के बीच का फोर्स की वैल्यू ये आ गया। उसी तरह से इन देखोगे इस वाले, इस वाले मास को ये वाला एफ थ्री से अट्रैक्ट कर रहा है और ये जो है वो एफ फोर से अट्रैक्ट कर रहा है, लेकिन रिजल्टेंट इधर आएगा, रिजल्टेंट इधर की डायरेक्शन में आएगा वर्टिकली। ए रिजल्टेंट तुम देखोगे तो इसका रिजल्टेंट मैं दूसरे कलर से बना देता हूँ, इधर आएगा, उसका, उसका मैं नाम देता हूँ एफ वाई। तो एफ वाई की जो वैल्यू आ जाएगी वो F three minus F two F four. तो देखो एफ थ्री किन के किसके बीच का अट्रैक्शन है, तो G three M upon M over A root two का स्क्वायर, ठीक है। तो ए रूट टू का स्क्वायर है माइनस, देखो एफ फोर क्या है, एम और जी एम और M by A root two का स्क्वायर। तो ए रूट टू स्क्वायर जब इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा <clears throat> ए ऊपर चले जाएगा, that is six six G M square over A square और minus G M square over A का स्क्वायर टू जी एम। तो ऊपर नीचे तुम इसको देखोगे तो फाइनली ये भी क्या आ जाएगा बोलो, four G M square over A का square, this is nothing but it is the F Y. तो एफ वाई और एफ एक्स ये दो हमारे पास वैल्यू निकल के आई और दोनों आपस में इक्वल है यार। तो ये दोनों आपस में इक्वल है और 90 डिग्री पे है, मतलब इनको अगर तुम देखोगे तो ये जो फोर्स है वो कुछ ऐसे दिखाई देंगे यार। ये वाला इधर आ रहा है एफ एक्स और इसकी जो वैल्यू होती, इसकी जो वैल्यू है वो आपको पता है, और ये एक इधर आ रहा है एफ वाई, हम सबको पता है स्क्वायर के डायगोनल 90 डिग्री पर होते हैं भाई। तो जो रिजल्टेंट आएगा वो 45 डिग्री पर इधर को आएगा। और आई होप कि वेक्टर का रिजल्टेंट लेने सबको आता होगा यार। तो ये जो नेट फोर्स आ जाएगा दैट इज 90 डिग्री पे दो वेक्टर है एफ स्क्वायर और वाई का स्क्वायर, और ये गया सब कुछ अंडर रूट बच्चों, मतलब four G M square upon A square का होल स्क्वायर और plus four G M square upon A square का होल स्क्वायर, ये सब। तो ये जब सब कुछ अंडर रूट रहेगा तो आई होप कि आप इसको सॉल्व कर सकते हो। जब सिमिलर क्वांटिटी अंडर रूट रहती है तो वो बन जाता है root two four G M square, four G M square और A square. This is the final solution. तो ये इस प्रॉब्लम का फाइनल सोल्यूशन है। तो ये आसान था, अगर आपको वेक्टर आता है तो भाई आपको फिर से समराइज कर देता हूँ, कुछ प्रॉब्लम में कुछ नहीं है। एक पॉइंट पे जो छोटा एम है उस पर चार वेक्टर लग रहे हैं, चारों का रिजल्टेंट ले लो, आप जैसे मन करे वैसे रिजल्टेंट ले लो, यह आपकी मर्जी।